नमस्कार दोस्तों, दोस्तों हाइबिसकस, गढ़हल या फिर जासूद एक बेहत खुबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है लेकिन जितना ये प्लांट खुबसूरत है उतनी ही इसमें प्रॉब्लम भी है दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ छोटी-छोटी टीप्स दिखाऊंगा जो 100% आपके गढ़हल के प्लांट को फूलो से भर देगा अगर आप इसे रेगुलर्ली फॉलो करेंगे तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना ना भूले दोस्तों, हिबिसकस या गढ़हल प्लांट की सबसे बड़ी समस्या है या वाइट मिली बग या मिली बग जहां से कलिया निकलती है यान की नए बर्च निकलते हैं, वहां सबसे ज़्यादा दिखती है Milibug कली में से सारा रस चूज़कर इसे dry कर देती है इसका एक ही इलाज है या earbuds इसे आप easily इस Milibug को remove कर सकते है कुछ इस तरह से हप्टे में एक बार अगर आप Milibug को इस तरह से remove करेंगे तो कुछ ही समय बाद Milibug की समस्या बिल्कुल कम हो जाएगी मिली बग जैसे हानी कारक कीटों को प्लांट से दूर रखने के लिए एक काम आप और किजिए पॉटिंग मीडिया को आप कभी भी कंट्यूनिसली गीला यानि की मौइस्ट ना रखे मिट्टी थोड़ी सी द्राई हो उसके बाद ही आप पानी दे और पॉटिंग सर्फेस को बिलकुल क्लीन रखे कुछ इस तरह से और हाँ दोस्तो विन्टर की सीजन के बाद प्लांट को हार्ड प्रूनिंग जरूर करे जिससे नई ब्रांचिस निकलेंगी और जितनी ज़्यादा नई ब्रांचिस होगी उतने ही ज़्यादा फ्लावर्स भी आएंगे गड़हल के प्लांट पर हफ्ते में एक बार किसी अच्छे से पेस्टिसाइस का स्प्रे जरूर करें मैं रेगूलर्ली यह काव यूरीन और नीम ओईल का मिस्रण हफ्ते में एक बार स्प्रे करता हूँ जिससे प्लांट को हानी करक किटानों से कुछ हच तक बचा जा सकता है और हाँ दोस्तों यह प्लांट हेवी फिडर है याने कि इससे ज़्यादा फर्टिलाइजर की जरूरत होती है तो आप फ्लावरिंग सीजन में 15 दिन में एक बार कोई भी अच्छा सा और्गेनिक फर्टिलाइजर जरूर यूज करे समर की सीजन में चीटियों का प्रकोब भी बहुत ज़्यादा रहता है चीटिया अनिय कीटो को भी अपने साथ लाती है चीटिया और अनिय कीटो को पॉटिंग मीडिया से दूर रखने के लिए अब महिने में एक बार दो से टीम स्पून जितना नीम कैक या फिर नीम खली पॉटिंग मीडिया में जरूर मिक्स करे प्लांट को आप 6 से 8 हवर स्टक फूल सनलाइट में रखेंगे तो आपके गधर्ट के प्लांट पर देर सारे फ्लावर्स 100% आएंगे थैंक्स पर वाचिंग बाइ